हाय, आपके साथ मैं हूं Surabhi Sharma. India TV YouTube channel subscribe करिए, बेल आइकन दबाएं। देश में कोरोना के खिलाफ वैक्सीनेशन की स्पीड फास्ट हो गई है और आने वाले दिनों में हमारे पास इतनी डोजेस होंगी कि हर दिन 1 करोड़ टीके लग सकेंगे। लेकिन गांव से जो रिपोर्ट आ रही है वो अच्छी नहीं है। गांव में vaccine को लेकर तमाम अफवाहें फैली हुई हैं और इसी की वजह से ज्यादातर लोग टीका नहीं लगवा पा रहे हैं। हमारे कई रिपोर्टर्स ने आज गांव-गांव, शहर-शहर इन अफवाहों की पड़ताल की है, सच्चाई पता की है।
ये व्हाट्सएप पे चल रहा है कि लगाने के बाद ये दिक्कतें आ रही है, तो थोड़ा सा अंदर से भी डर बना हुआ है।
नहीं, डर तो है, ये है कि किसी ने बता दिया कि तो दूसरा टीका लग वही खत्म हो गई, वही खत्म हो गई, तो ये मतलब डर तो है।
Vaccine को लेकर के यहाँ पर क्या स्थिति है, vaccine को लेकर के क्या लोगों के पास अभी भी किसी भी तरीके की भ्रामक SMS, भ्रामक व्हाट्सएप या बातें हैं?
अभी मैंने vaccine नहीं ली है और अभी कुछ वक्त तक मैं लूंगा भी नहीं।
लिया नहीं है सर, पर ये हम वेट करना चाहते हैं, हम ये अभी ले नहीं रहे हैं क्योंकि अफवाह जो फैल रही है ना कि जैसे इससे इसी से हो रहा है सब कुछ, अभी हम बिल्कुल सरकार पे वो नहीं कर सकते विश्वास।
देश में corona vaccine को लेकर जबरदस्त कंफ्यूजन फैलाया जा रहा है। सोशल मीडिया से लेकर मोबाइल तक, शहर शहर, गांव गांव कई मैसेज सर्कुलेट हो रहे हैं। ऑडियो वीडियो संदेश वायरल किए जा रहे हैं। लोगों को डराया जा रहा है। Vaccine को लेकर मनगढ़ंत कहानियां बनाई जा रही हैं। बेहिसाब झूठ फैलाया जा रहा है। IndiaTV ने इन अफवाहों की ग्राउंड पर तहकीकात की है। अफवाह वाले मैसेजेस का सच पता किया है।
नहीं, हम नहीं लिए हैं।
अच्छा, क्या वजह क्या है, क्यों नहीं ले रही? हाँ,
ऐसे नहीं लिए आओ का।
कोई तो वजह होगी ना, मन में क्या चल रहा है बताइए।
सुन रहे हैं तो सुई पड़ता है तो बहुत आदमी कोई नुकसान करता है।
क्या सुना है आप बताइए, हमसे बताइए ना, क्या सुना है आप?
अब सुनिए बात बोले, हम क्या जाने सर, सुनिए बात बोले तो सुई लोग कोई नुकसान हो रहा है, कोई नहीं नुकसान हो रहा है, इसलिए हम लोग नहीं लिए।
किस तरह का नुकसान हो रहा है, आपने कहाँ सुना ये,
जो सुई ली तो उसको आदमी कितना आदमी खत्म हो गया,
कहाँ देखा, किसने कहा?
गाँव में हो गया, एक आदमी को सुई पड़ा तो खत्म हो गया। तो बहाना अब अल्लाह के मौत से मारा तब सुई के मौत से मारा, ये तो हम तो नहीं जानते।
Vaccine लगवाएंगे तो मर जाएंगे, ये अफवाह बिहार के किसी दूर दराज के गांव में नहीं बल्कि राजधानी पटना के फुलवारी शरीफ के नौसा गांव में फैली हुई है। बिहार के कई गांवों में लोग ऐसी बात कर रहे हैं, कह रहे हैं कि vaccine ली तो मौत हो जाएगी, वो vaccine नहीं लगवाएंगे।
Vaccine से लोग के जान गई है, ये भी देखा है।
कैसे आप कह सकते हैं? किसने कहा? सुनी सुनाई बात है।
यहीं पर हुआ है, इसी मोहल्ले में हुआ है, इसी जान गया है vaccine से।
उसको हो सकता है कोई बीमारी रही हो। जितने लोग vaccine ले रहे हैं उनको, उनमें से किसी को बीमारी भी तो हो सकती है।
जिसके पास बीमारी है उसको vaccine नहीं देना चाहिए था, उनको जांच पड़ताल करना चाहिए कि आपका और अदर कोई बीमारी है क्या है।
आप तो स्वस्थ है ना, आप क्यों डर रहे हैं?
हमको नहीं लेना है,
क्यों नहीं लेना है? वजह तो कुछ होगी।
कुछ वजह नहीं है, Vaccine सक्सेस नहीं है इसलिए हम नहीं लेंगे।
सुनी सुनाई बात पर क्यों यकीन करते हैं?
ये तो है कि भय है सर, भय तो है
इस बात कब है?
मौत का, और क्या।
ये बात कहां से आ गई? इतने लोगों ने vaccine ले लिया, बिहार में 1 करोड़ से ज्यादा लोग ले चुके, पूरे देश में लिया।
मौत हुई है, मीडिया तो ज्यादा जानती है इस बात को।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मीडिया में ऐसा कोई नहीं है। किसी की मौत vaccine लेने से नहीं हुई है।
नहीं, हाँ, हम लोग के यहाँ तो एक हादसा हुआ है, कॉलोनी में थी।
हाँ, हमने सुना कि vaccine लेने से मर जाता आदमी।
अच्छा, तो ये कहाँ सुना आपने?
हाँ, यही गांव में, नौसा में।
सुनी सुनाई बातों को लेकर लोगों के मन में आशंकाएं हैं। गांव में किसी की मौत vaccine लेने के बाद हो गई, इसका उदाहरण देकर लोग मना कर रहे हैं। लेकिन मरने वाली बातें लोगों के दिमाग में आ कहां से रही हैं? कौन इनके दिमाग से खेल रहा है? आखिर कैसे पूरे के पूरे गांव में vaccine से मौत की अफवाह फैली हुई है? दरअसल सिर्फ बिहार ही नहीं, देश के गांव-गांव में फ्रांस के नोबेल पुरस्कार विजेता लूस मॉन्टेनियर की तस्वीर लगा एक मैसेज मोबाइल में पहुंच रहा है। इसमें दावा किया जा रहा है कि vaccine लगवाने वाले लोग अगले 2 साल से ज्यादा जिंदा नहीं रहेंगे। यूपी में लखनऊ के पास गांवों में भी यह मैसेज सर्कुलेट हो रहा है।
अंदर से डर बना हुआ है जी।
आपके पास भी वही व्हाट्सएप सर्कुलेशन में आ रखा है,
जी जी, वही वही सेम व्हाट्सएप हमारे पास भी है। और भी इसके अलावा भी और हाँ हाँ, और भी ये तो है, मतलब और भी कई ऐसे आए हैं कि लोग बताए इनको, इन्होंने लगाया, उनके साथ ये हादसा हो गया, तो इस वजह से थोड़ा सा डर बना हुआ है।
कुछ व्हाट्सएप ऐसे भी आए जो कि नोबेल प्राइज विनर के जरिए भी आए,
हाँ, वो आए कि लगाने के 2 साल के बाद आदमी जीवित नहीं रहेगा, तो उससे थोड़ा सा डर बसा हुआ है हम लोग जी, मन में दहशत है।
दहशत आ गई मन में।
IndiaTV ने इस मैसेज में किए गए दावे की पूरी पड़ताल की। फ्रेंच नोबेल विजेता लूस मॉन्टेनियर मशहूर वायरोलॉजिस्ट हैं। ये वो वैज्ञानिक हैं जिन्होंने 1983 में एक और वैज्ञानिक के साथ मिलकर ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी Virus HIV को डिस्कवर किया। corona vaccine को लेकर उन्होंने फ्रेंच में एक इंटरव्यू दिया था। इसमें उन्होंने मास वैक्सीनेशन का विरोध किया था। डॉक्टर लूस मॉन्टेनियर ने कहा था कि वैक्सीनेशन की वजह से ही नए वेरिएंट्स सामने आ रहे हैं, लेकिन इसमें उन्होंने कहीं भी 2 साल में मरने की बात नहीं कही है। फ्रेंच भाषा में कही उनकी बातों को उल्टा पुल्टा करके अंग्रेजी और हिंदी में ट्रांसलेट करके Twitter पर फैलाया गया। यानी लूस मॉन्टेनियर की फोटो के साथ लगा यह मैसेज फेक है।
फ्रेंच साइंटिस्ट ने कुछ कहा, शरारती लोगों ने कुछ बताया और देश के गांव-गांव तक फैला दिया। अफवाह बहुत तेजी से फैली, एक ने दूसरे को बताया, दूसरे ने 10 लोगों तक पहुंचाया। अब आलम यह है कि लोगों के मन से इस अफवाह को निकालने में सरकार को बड़ी माथापच्ची करनी पड़ रही है।
बहुत दुख की बात है और हम एक लड़ाई लड़ रहे हैं कोविड के अगेंस्ट और एक लड़ाई लड़ रहे हैं इन्फोडेमिक के अगेंस्ट, जो गलत अफवाहें फैलाई जा रही हैं। और ये एक डेटा है, उसमें ये क्लियर दिखाई देता है और जो पेशेंट्स एडमिट हुए हैं कि जिन लोगों ने vaccine लगाई उन लोगों को माइल्ड कोविड हुआ, वो जल्दी से ठीक हुए, और जो लोग vaccine नहीं लगा रहे थे कई कारणवश से उनको ज्यादा सिवियर, परसेंटेज वाइज ज्यादा सिवियर कोविड हुआ।
गांव-गांव एक और अफवाह फैली हुई है कि vaccine लगवाने के बाद तबीयत खराब हो रही है, तेज लगवाने के बाद तबीयत खराब हो रही है, तेज बुखार आ रहा है, कई कई दिन अस्पताल में भर्ती रहना पड़ता है और टीका लगवाने के बाद भी कोरोना हो जा रहा है। IndiaTV संवाददाता विशाल प्रताप सिंह जब लखनऊ के पास अमरई गांव पहुंचे तो उन्हें वहां ऐसे कई लोग मिले जिन्होंने व्हाट्सएप पर वायरल हो रहा मैसेज दिखाया। इसमें लिखा है, केजीएमयू के 100 से ज्यादा डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ संक्रमित हैं। इनमें से अधिकांश लोग vaccine की दोनों डोज ले चुके थे।
व्हाट्सएप मेरे पास एक आया है, जैसे ये आप देख सकते हैं कि ये देखिए KGMC का पूरा दिया है इसमें।
देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि केजीएमयू के 100 से ज्यादा डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ संक्रमित हैं और इनमें से अधिकांश लोग vaccine की दोनों डोज ले चुके थे। आपको लगता है क्या शाह भाई कि गांव में इन सब व्हाट्सएप का भी लोगों के ऊपर कुछ ना कुछ फर्क पड़ता है?
बहुत बहुत फर्क पड़ा है।
एक फोटो एक हमारे जानने वाले थे, उन्होंने भेजा कि उनसे मेरी बात चल रही थी, उनके एक्चुअली हम काउंसलिंग कर रहे थे कि vaccine लगवानी चाहिए, लगवा लो ये वो। तो उन्होंने कहा कि नहीं देखिए, मेडिकल कॉलेज के 100 डॉक्टरों ने लगवाई थी, दोनों डोज लेने के बाद भी वो संक्रमित हो गए, तो vaccine लेने का क्या फ़ायदा है ये वो।
क्या वही SMS WhatsApp आपके पास भी है?
जी वही है, फिलहाल तो यही है। और ये है कि केजीएमयू के 100 से ज़्यादा डॉक्टर, पैरामेडिकल स्टाफ संक्रमित, इनमें से अधिकांश लोग ले चुके थे vaccine की दोनों डोज।
दिखाएंगे क्या लिखा है उसमें? क्या आपने वैक्सीनेशन करवाया?
सर अभी नहीं कराया है, मगर ये हमारे दोस्त लोग ये जब कराएंगे इसके बाद हम भी थोड़ा हिम्मत करेंगे, तो डरे हुए हम भी थोड़ा ये व्हाट्सअप देख के, तो अब ये लोग जब करा लेंगे, कल इनका है, इसके बाद अगली डेट जो हमको मिलेगी हम करा लेंगे।
मतलब पहले दोस्त लोग करा लेंगे, डर खत्म हो जाएगा उसके बाद कराएंगे।
डर खत्म हो तब कराएंगे जी।
डर किस बात का है कलीम भाई?
ये व्हाट्सएप पे चल रहा है कि लगाने के बाद ये दिक्कतें आ रही है, तो थोड़ा सा अंदर से भी डर बना हुआ है। ये डर जैसे खत्म हो जाएगा तो ये लोग जैसे करा लेंगे तो डर हम मतलब खत्म हो जाएगा हमारा भी, तो हम भी करा लेंगे।
आपने वैक्सीनेशन करवाया कि नहीं?
नहीं, अभी नहीं सर कराया।
कारण क्या है?
नहीं, कारण कुछ नहीं है। अब यही लोग हम रोज हम लोग पेपर वगैरह देखते हैं तो उसमें देखते हैं थोड़ा सा vaccine बहुत से मतलब अधिकारी रेंज के, डॉक्टर रेंज के जिन्होंने लगवा चुके हैं वो फिर से संक्रमित हो गए हैं। जिनकी संक्रमित होने की वजह से उनकी जानें चली गई हैं, तो इस वजह से थोड़ा सा हम लोगों को डर बना हुआ है।
लखनऊ के पास अमरई गांव में कई लोगों ने किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवर्सिटी का मैसेज दिखाकर vaccine के बाद कोरोना का दावा किया और कहा कि वो vaccine नहीं लगवाएंगे। आखिर केजीएमयू के नाम से फैल रहे मैसेज का सच क्या है? विशाल प्रताप सिंह ने इसकी सच्चाई भी पता की। यह सच है कि केजीएमयू में कुछ डॉक्टर वायरस से संक्रमित हुए थे। वैक्सीनेशन के बाद हल्का फुल्का बुखार आता है, किसी तरह की तबीयत नहीं बिगड़ती। विशाल प्रताप सिंह ने केजीएमयू के प्रशासन से भी बात की। उन्होंने कहा कि कोरोना का एकमात्र इलाज वैक्सीनेशन है और लोगों को अफवाहों पर ध्यान देने की बजाय टीका लगवाना चाहिए।
किंग जॉर्ज चिकित्सा विश्वविद्यालय के सभी कर्मचारियों, शिक्षकों, छात्र छात्राओं ने टीकाकरण वैक्सीनेशन कराया है। संक्रमण भी उन सभी को हुआ, संक्रमण झेला भी, पर यह टीकाकरण, ये वैक्सीनेशन बहुत काम आया है। अतः आप सभी लोगों से आग्रह है कि किसी भी प्रकार से, किसी भी मीडिया के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से भ्रम में ना पड़ें और वैक्सीनेशन जरूर कराएं।
यानी लखनऊ में आधे सच आधे झूठ के साथ अफवाह फैलाई जा रही है। Vaccine से बीमारी और मौत की अफवाह मुंबई तक फैली हुई है। मुंबई के पास भिवंडी के आदिवासी इलाके में एक आपत्तिजनक वीडियो खूब फैलाया गया। इसमें शव दिख रहे हैं, पीपीई किट पहने लोग हैं।
ये देखो, अल्लाह माफ़ी देवे, कोरोना वायरस का नाम लेके ये काम कर रहे हैं। ये देखो, अल्लाह तो माफ़ी देवे। ये कितना भी हो सकता है मेरे वीर, इसको आगे शेयर करो।
ऐसे वीडियो ने आदिवासी इलाकों में रहने वाले लोगों के मन में इतना डर, इतना खौफ पैदा कर दिया है कि लोग कोरोना vaccine के नाम से ही डर रहे हैं।
लस काय घेणार?
हम्म.
लस घेतला घरात कोण कमावणार नाही ना, आजारी पडला तर ते इतके दिवस करोना झाल्यात, कोण खायचं वांदं झालं तिथं.
अच्छा.
हा ना, जर आजारी पडला त्याला कोण काय देणार आहे? आजपर्यंत काय दिलं एक म्हणजे एक फुकट काय तांदूळ सुद्धा वाटायला कोण आला नाही इथं.
अच्छा, पण लस घेण्याने आजारी पडतात का?
हो, पडतात आजारी,
अच्छा, आणखीन काय काय होतं?
आजारी पडतात. आणि तो जर असा घाबरून जर वाटतं घेतला तर एकदमच माणूस त्याच्यानंच मरतो,
अच्छा, लस घेण्यानंतर मरतो माणूस.
अदोगारच मरतो त्याच्यात, त्याला घाबरून काय होईल काय नाही असा.
असे आम्ही लोकांचे मोप तोंडे ऐकलेलं आहे का लस घेतली तर 15 माणूस पण 15 दिवस पण ठिकाणी माणूस आहे.
हम्म.
म्हणजे मोप ठिकाणी मला आम्ही एवढा अख्खा उन्हाला का आम्ही आत्ता पण आम्ही काल आलो धंद्यामधून, आम्ही अख्खा उन्हाला गेलो, आम्हाला काहीच नाही, रोग नाही बिन नाही, अख्खा म्हणजे दवाखान्यामध्ये आमचं नावच नाही. आमची सीमा आम्ही 6 महिने काम केलं पण आम्ही दवाखान्यामध्ये जात पण नाही, कोणी नाही.
पण लस घेतल्यानंतर कोण असं म्हणते की आपल्याला की काय ऐकलंय?
म्हणजे असं मी ऐकलं आहे, म्हणजे मोठी मोठी माणसाचं मोप ऐकलेलं आहे मी, कसा लस घेतली तर 15 दिवस पण माणूस ठीक नाही, 15 दिवस मधून आजारी पडा ना का एक महिन्यातून माणूस लई खलास होते.
भिवंडी के आदिवासी इलाकों में अफवाह फैली हुई है कि कोरोना टीका लेने से हड्डियां गल जाएंगी, टीका लेने के 15 दिन बाद आदमी बीमार हो जाएगा और फिर मर जाएगा, टीका लेने से विकलांग हो जाएंगे, कोरोना टीका लेने से जो आदमी मरता है उसकी किडनी निकाल ली जाती है। आदिवासी समाज में फैले टीके के डर को दूर करने के लिए हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग लगातार समझा रहे हैं। डॉक्टर भी कह रहे हैं कि टीके से डरने वाली कोई बात नहीं है। हालांकि भिवंडी के आदिवासी इलाकों में लोगों के मोबाइल में जो वीडियो आ रहा है उसका ओरिजिनल सोर्स अब तक पता नहीं चला। एक अफवाह और तेजी से फैल रही है, वो है vaccine की दोनों डोज लेने के बाद मौत हो जा रही है। संवाददाता नजीर दिल्ली के दरियागंज में फैल रही इस अफवाह की सच्चाई जानने पहुंचे। लोगों की आंखों पर भ्रम की पट्टी किस तरह बंधी है, सुनिए।
अभी मैंने vaccine नहीं ली है और अभी कुछ वक्त तक मैं लूँगा भी नहीं, क्योंकि अभी vaccine को लेके अभी भी जो कन्फ्यूज़न है वो जारी है और बहुत से लोगों की covid vaccine लगने के बाद भी उनको कोविड हुआ है और उनकी डेथ भी हुई है। सबसे बड़ा उदाहरण डॉक्टर के के अग्रवाल, आपको पता होगा बहुत बड़े डॉक्टर थे, vaccine लगने के बाद वो एक्सपायर हो गए। तो अभी कन्फ्यूज़न है।
न्यूज़ में ये देखा है कि जिन्होंने vaccine लगवाई भी है वो भी कोविड की चपेट में आए हुए हैं, तो थोड़ा सा भरोसा नहीं हो पा रहा है अभी।
दिल में डर है और डर के आगे तुम्हें पता कुछ नहीं होता, सही है ना? क्योंकि लोगों की डेट देखिए भाई, भी क्या नाम है, वो लोग मर रहे हैं इसको लगाने के बाद भी। तो भाई मैं तो अभी इंतजार करूँ, रिजल्ट जैसा आएगा फिर उसके बाद मैं वो करूँगा।
अफवाह फैल रही है कि वो जिन्होंने कोविड की vaccine लगवाई है तो वो रिएक्शन कर रही है, ब्लैक फंगस जो बीमारी सुन रहे हैं उसकी वजह से हो रहा है, कुछ ऐसा अफवाह फैल रही है।
लिया नहीं है सर, पर ये हम ही वेट करना चाहते हैं, हम अभी ले नहीं रहे हैं क्योंकि अफवाहें जो फैल रही है ना कि जैसे इससे इसी से हो रहा है सब कुछ, अभी हम बिल्कुल सरकार पे वो नहीं कर सकते विश्वास कि ये ऐसा ही सही है ये, तो इसलिए अभी लेना नहीं है। अभी टाइम वेट करेंगे कि कितना सबको असर कर रहा है, अच्छा है कि नहीं है।
कुछ लोगों ने दिल्ली के मशहूर डॉक्टर के के अग्रवाल का नाम लिया कि उनकी भी कोरोना vaccine लेने के बाद मौत हुई। यह सच है कि डॉक्टर के के अग्रवाल की मृत्यु दोनों डोज लेने के बाद हुई, लेकिन क्या यह vaccine की वजह से हुआ?
इस सवाल पर हमने फोर्टिस अस्पताल के कार्डियक साइंस डिपार्टमेंट के डायरेक्टर डॉक्टर राजू व्यास से बात की।
अभी पिछले दिनों डॉक्टर के के अग्रवाल जी का देहांत हो गया। उन्होंने कोरोना वैक्सीनेशन की दोनों डोज ले ली थी। इससे समाज में एक प्रकार की भ्रांति फैल गई कि कोरोना के वैक्सीनेशन के बाद भी लोगों की मौत हो जाती है। मुझे इस संदर्भ में यह कहना है कि कोरोना वैक्सीनेशन लगने के बाद लोगों को जानलेवा कोविड इन्फेक्शन नहीं होता। उनके केस में भी शायद कोरोनरी आर्टरी डिजीज या हार्ट की कोई प्रॉब्लम का होना या सेकेंडरी न्यूमोनिया का हो जाने के कारण शायद उनके मौत होने की संभावना लगती है। इस प्रकार के कॉम्प्लिकेशंस काफ़ी कम लोगों में देखने को मिलते हैं। इसलिए आपके चैनल के माध्यम से मैं सभी देखने वाले व्यूअर्स से ये निवेदन करूंगा कि कोविड वैक्सीनेशन काफ़ी सेफ व इफेक्टिव है। इसके कारण हमें सीवियर कोविड इन्फेक्शन होने की संभावना बहुत ही कम हो जाती है, या यह कहें कि इसके कारण से हमें हॉस्पिटल में एडमिट नहीं होना पड़ता।
पूरी दुनिया मान रही है कि कोरोना का इलाज सिर्फ vaccine ही है, इसलिए vaccine से न डरें। एक और अफवाह गांव-गांव फैली हुई है, वो ये कि कोरोना टीका लेने से मर्दानगी खत्म हो जाएगी। लोगों के मोबाइल में 5 डॉक्टर्स की तस्वीर लगाकर एक मैसेज खूब सर्कुलेट किया जा रहा है। इसमें दावा किया जा रहा है कि बिना शादीशुदा लोगों को vaccine लगती है तो उनके अंदर बांझपन आ सकता है। Vaccine लेने के बाद शादी हुई तो लड़का बाप नहीं बन सकता और लड़की मां नहीं बन सकती। मध्य प्रदेश में ग्राउंड रिपोर्ट के दौरान इस तरह की बातें सामने आई हैं।
आपके गांव में तमाम ऐसे लोग मुझे मिले हैं जो vaccine लगवाने से डर रहे हैं, क्या इस तरीके की क्यों?
हाँ, ये तो है, भ्रांतियां हैं गांव में और लोग vaccine से डर रहे हैं और उन्हें एक डर ये भी है कि लोग मर रहे हैं इससे, कि नपुंसकता फैल जाएगी, बच्चे नहीं होंगे, मतलब ये लोगों में एक भ्रम तो है।
लेकिन नपुंसकता वाला जो मैसेज सोशल मीडिया पर फैल रहा है और जिन डॉक्टर्स की तस्वीर इस मैसेज में लगाई गई है, IndiaTV ने उसकी सच्चाई भी पता की। हमने तस्वीर में दिख रहे डॉक्टर से संपर्क किया, उन्होंने साफ कहा कि यह मैसेज फेक है।
वो जो फोटो है वो हमारे परमिशन के बगैर यूज किया गया है और इसको हमें ही व्हाट्सएप के जरिए पता चला कि ऐसी कोई फोटो पोस्ट हमारी वायरल हो रही है, जो कि पूरी तरह से कंप्लीट इंफॉर्मेटिव नहीं है, हाफ नॉलेज है और फॉल्सली एक्यूजिंग हमको करते हुए नॉलेज है।
जो ये पर्चा है, पोस्टर है, उस पर मेरा नाम गलत लिखा हुआ है। मैं डॉक्टर KB तुमाने हूँ, जबकि यहाँ पे डॉक्टर BK तुमाने लिखा हुआ है। और ये जो पर्चा है, ये मैं कहता हूँ कि ये पूरी तरह फेक है। ऐसा कोई हमारे पास आया नहीं, हमने इस पर्चे को कभी निकाला नहीं और हमारी इसको सम्मति भी नहीं है।
ये आपके नाम पे, आप ये देखिए, आपके साथ 4-5 लोगों को और नाम दिया गया है और इस तरीके की मुहिम चलाई जा रही है।
मैं इनसे 2-3 लोगों से मिला भी हूँ, यानी फ़ोन पे बातचीत भी हो गई है और मैं इनको जैसा जानता भी हूँ, तो उनका भी कोई संबंध नहीं इससे। और ये यानी फेक, सब फेक है। किसी ने तो भी हमारे नाम का फ़ायदा उठाया है और ऐसा ये पर्चा बनाया है।
और इसमें ऐसा कोई डेटा नहीं आया कि इसके कोई ऐसे साइड इफेक्ट हैं जिससे इसके कारण डेथ्स ज्यादा हो रही हैं, या जैसे आपने कहा कि किसी की मर्दानगी को फर्क पड़ रहा है। और ये सारी जो स्टडीज हैं ये साइंटिफिक बेसिस पे भारत में ही नहीं दुनिया के कई देशों में की गई है। इसलिए जो अफवाहें हैं इसमें कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं है। मैं तो ये कहूंगा कि इसके अगेंस्ट बहुत ज्यादा डेटा है, लेकिन वही है कि जो सोशल मीडिया में एक दफा व्हाट्सएप हो गया तो लोग उसी को मानने शुरू कर देते हैं और जो एक्चुअल फैक्ट्स हैं उसको भूल जाते हैं।
ये वीडियो सोशल मीडिया पर भारत से पाकिस्तान तक खूब वायरल किया जा रहा है। इसमें दिख रहा है कि एक शख्स हाथ में जहां टीका लगा है वहां बल्ब रखता है तो वो जल उठता है। इसी वीडियो को दिखाकर दावा हो रहा है कि vaccine के बहाने माइक्रोचिप लगाई जा रही है और ये अमेरिका की साजिश है ताकि वो लोगों का डीएनए बदल सके। सरकार ने ऐसे वीडियो मैसेज को फेक करार दिया है। इसके अलावा भी कई और अफवाहें शहर शहर, गांव-गांव फैली हुई हैं। मसलन vaccine से कई लाइलाज बीमारियां हो रही हैं। कोरोना का टीका लगाया तो बच्चे बीमार पैदा होंगे, ऑटिज्म हो जाएगा। corona vaccine सरकार की साजिश है, पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए टीका लगाया जा रहा है। सरकार लगातार कह रही है कि vaccine का कोई साइड इफेक्ट नहीं है, वैक्सीनेशन के बाद ही आप कोरोना से बच सकते हैं। करोड़ों लोगों को टीका लग भी चुका है। अब तक देश में 21 करोड़ 41 लाख vaccine डोज दी जा चुकी है। 17 करोड़ 4 लाख से ज्यादा लोगों को पहली डोज दी गई है, जबकि 4,36,000 लोगों को दोनों डोज मिल चुकी हैं। सरकार ने कहा है कि कुछ हफ्तों में vaccine का इतना स्टॉक हो जाएगा कि हर रोज 1 करोड़ लोगों को टीका लगाया जा सकेगा। सरकार का टारगेट है कि इस साल के आखिर तक देश में 18 साल से ऊपर की उम्र के सभी लोगों को वैक्सीनेट कर दिया जाए। लेकिन सरकार को अफवाह के मोर्चे पर बड़ी लड़ाई लड़नी है, क्योंकि गांव-गांव जब तक वैक्सीनेशन नहीं होगा देश में कोरोना का खतरा लगातार बना रहेगा।
Hi, I am Surabhi Sharma. खबरों से अपडेट रहने के लिए IndiaTV YouTube channel subscribe करिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं। जुड़े रहें IndiaTV के साथ।